स्टोरी के बाद बच्चों कुछ डिफ़िकल्ट वर्ड्स दिए हुए हैं, उन्हें आपको समझना है और अपनी कॉपी में लिखना भी है। तो आइए सबसे पहले हम लोग देखते हैं डेयर्ड। डेयर्ड का मतलब होता है brave, to be brave enough to do something, मतलब किसी भी काम करने के लिए, किसी भी काम को करने के लिए बहादुर होना। नेक्स्ट है किंसमैन। किंसमैन का मतलब है अ रिलेटिव, रिश्तेदार। फियर्स, फियर्स मीन्स वायलेंट या फ्राइटनिंग, वायलेंट का मतलब हिंसात्मक। डाल्टेड, डाल्टेड का मतलब होता है मूव्ड क्विकली, मीन्स तेज़ी से मुड़ना। नेक्स्ट वर्ड है क्लिफ, इसका मतलब ए स्टीप या हाई रॉक, मतलब ऊँची चट्टान जो होती है उसे क्लिफ भी कहते हैं। फिर लास्ट वर्ड है वॉन्डरिंग। वेंडरिंग का मतलब होता है travelling from place to place, इधर उधर एक स्थान से दूसरे स्थान घूमते रहना, उसे वॉन्डरिंग कहते हैं। अब लास्ट में आप देखेंगे कि एक टेबल बनी हुई है और इस एक्टिविटी का नाम है वर्ड सर्च। आपको वर्ड सर्च करने हैं। कौन से वर्ड सर्च करने हैं? जो आपने ऊपर देखे हैं। All the above six words are hidden in this table, find the words and circle them. जो आपने छः वर्ड्स ऊपर देखे हैं उन्हें इन्हीं टेबल में खोजना है और आपको सर्कल करना है। जैसे एक ग्रीन कलर से आपको देखिए डार्क करके भी दिखाया गया है, तो आपको पाँच वर्ड्स और खोजने हैं, जिसमें डेयर्ड है, किंसमैन है, फियर्स तो खोज लिया गया है, डाल्टेड है, क्लिफ है और वॉन्डरिंग है। आपको ये सारे वर्ड्स खोजने हैं और सर्कल करना है या आप कलर कर दीजिएगा। तो ये आज की आपकी इंग्लिश की वर्कशीट थी, इसे आपको पूरा करना है और पूरा करने के बाद सभी स्टूडेंट्स अपनी वर्कशीट को ग्रुप में शेयर करेंगे और लिखते वक्त आप स्पेलिंग और राइटिंग का थोड़ा ध्यान रखेंगे, क्योंकि बहुत बच्चे जल्दबाजी में वर्क कंप्लीट करते हैं तो उनकी राइटिंग भी समझ में आती नहीं है और स्पेलिंग एरर भी वो लोग कर देते हैं। तो आप लोग ध्यान रखिएगा, राइटिंग आपकी साफ़ होनी चाहिए, स्पेलिंग भी देख के लिखिएगा, जैसा लिखा हुआ है वैसा ही। और स्टोरी के साथ मैंने स्टोरी भी समझा दिया है और उसके बाद वर्ड्स आपको बताए हैं, हिंदी में भी बताए हैं। फिर उसके बाद आपको ये भी बताया है कि इस टेबल में आपको वर्ड सर्च करना है कैसे और फिर उसमें सर्कल करना है।
तो ये आज की हमारी वर्कशीट थी। आप लोग वीडियो को देखिए, समझने के लिए कई बार भी देखिए और फिर अपने वर्क को कंप्लीट करके ग्रुप में शेयर करिए। Thank you, have a nice day. और लास्ट में देखिए लिखा भी हुआ है कि keep maintaining physical distance of six feet और टू यार्ड्स। कोरोना बच्चों अभी ख़त्म नहीं हुआ है, हमें अभी भी इससे बचना है और जब तक बचना है, जब तक इसकी दवाई नहीं आ जाती तब तक आपको छः फीट की दूरी बनाकर और मास्क लगाकर ही पब्लिक प्लेस में रहना है और निकलना तभी है जब बहुत ही ज़रूरी कोई काम हो, नहीं तो आप घर में ही रहिए और सेफ रहिए। Thank you, have a nice day.